आप लोग देखिएगा, जो हम कल पिछले क्लास में करवाए थे उसको भी आप लोग देख लीजिएगा। चलिए, एक क्वेश्चन है, यहाँ क्वेश्चन लिखे हैं, आप लोग देखिएगा क्वेश्चन का पैटर्न देखिए कैसे है। Define nikah and discuss its nature and objects under Muslim law. Define nikah, यानी कि निकाह किसको कहते हैं इसको डिफाइन करना है आपको, इसके नेचर को और इसके ऑब्जेक्ट को क्या करना है आपको, डिस्कस करना है कि कैसी विवाह की प्रकृति कैसे होती है under muslim law. Muslim law के अंदर जो विवाह है, जो मैरिज है, जो निकाह है, वो किस नेचर का है और उसका ऑब्जेक्ट क्या है, उद्देश्य क्या है। ये दिल्ली जुडिशरी में 2 बार पूछ चुका है, 2 से 3 बार ये दिल्ली जुडिशरी में, ठीक है ना। 11 में भी लेटेस्ट आपको 11 में भी पूछा है ये क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इस तरह का 2-3 और क्वेश्चन हम पढ़ देते हैं। एक बिहार जुडिशरी का क्वेश्चन था, is marriage according to Mohammedan law is a civil contract and not a sacrament, comment. ये क्वेश्चन बहुत मतलब कि बार बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। ये यूनिवर्सिटी के एग्जाम में भी पूछता है, आप लोगों को देखे भी होंगे अगर एग्जाम दिए होंगे तो अच्छे से यूनिवर्सिटी में भी पूछता है और जुडिशरी में भी पूछता है ये क्वेश्चन कि मोहम्मडन लॉ के हिसाब से जो मैरिज है क्या वह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, इस पर कम, हाँ ये पूछता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भी ये। सैक्रामेंट, धार्मिक, उसको क्या कहते हैं हिंदी उसका, अनुष्ठान, मतलब संविदा है या धार्मिक अनुष्ठान है ये, इस पर कमेंट करना है। एक ये दो हो गया। फिर एक और क्वेश्चन पूछ देते हैं आप लोग के, जो यूपी जुडिशरी में पूछा गया है, हम पढ़ देते हैं। State definition of marriage, essential and nature of Muslim marriage, यानी कि हमको डिफिनेशन लिखना है, इसेंशियल लिखना है और नेचर लिखना है मुस्लिम मैरिज का। एक और जो पूछा गया है डीजीएस में ही, वो भी पढ़ देते हैं। Marriage in Islam is not regarded as a mere civil contract but a religious sacrament. Okay, TOO2, यानी कि यह कहा गया है कि इस्लाम में जो मैरिज है वह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, एक सैक्रामेंट भी है। अब देखिए डीजीएस का पूछने का तरीका देखिए, जनरल जगह क्या पूछा जाता है, जनरल जगहों में पूछा जाता है कि जो is marriage according to Mohammedan law a civil contract not a sacrament, यानी कि कहता है क्या कि मोहम्मडन लॉ में जो मैरिज है वह सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, सैक्रामेंट नहीं है। इस पर कमेंट कीजिए। इसमें क्या कहता है, डीजीएस में क्या पूछा, डीजीएस में पूछ रहा है कि अकॉर्डिंग टू मोहम्मडन लॉ जो है मैरिज है वह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है बल्कि सैक्रामेंट भी है। इसको कह रहा है आपको एलोबरेट करने के लिए। Learned Abdul Rahim has also through light and now please comment given the legal effects of a valid marriage. इसका क्या लीगल इफेक्ट्स है इस पर कह रहा है चर्चा करने के लिए। तो इस तरीके से आपको मैरिज का क्वेश्चन बनता है जुडिशरी में। ओके, मैरिज पे जो क्वेश्चन बनाता है वो इस तरीके से बनाया जाता है। ठीक है, यही 2 3 4 क्वेश्चन पैटर्न है जो घुमा फिरा के इसको इस तरीके से आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। इसको आपको सिलसिलेवार ढंग से लिखना है। इसको बहुत बड़ी बात नहीं है इसको लिखना, इसको प्रिपेयर करना बहुत बड़ी बात नहीं है, एकदम बिल्कुल थ्योरी के हिसाब से इसको है, बस अरेंजमेंट सही तरीके से आपको करना है। लिखने का जो तरीका है वो बिल्कुल सही तरीके से आप इसको प्रेजेंटेशन करेंगे एग्जाम में। सबसे पहले आप निकाह को डिफाइन, निकाह को लिखेंगे। निकाह का लिटरली क्या मीनिंग होता है, निकाह वर्ड अगर है या मैरिज अगर वर्ड है, जैसे पूछा गया डिफाइन निकाह, ये उर्दू में पूछा गया है, आप आंसर लिखेंगे या तो हिंदी में आंसर लिखेंगे या क्या कहते हैं आप इंग्लिश में आंसर लिखेंगे। तो आप इसको, इस वर्ड को पहले एग्जाम मतलब क्या करेंगे इसको, आप इसका क्या लिटरल मीनिंग होता है वो आप लिखेंगे। ये अरबिक वर्ड है, निकाह जो है वो अरबिक वर्ड है जिसका इंग्लिश में मीनिंग होता है मैरिज, शादी। यूनियन ऑफ the sexes, निकाह का ये अरबिक वर्ड है, इसका लिटरली जो मीनिंग होता है वहां पे ये होता है union of sexes, sex. Okay, that means marriage. Okay, clear? बोलते चलिएगा आप लोग। अब हम यहां पे इसका जब इसको डिफाइन करेंगे निकाह को, तो यहां पे कुछ कुछ हम जो जूरिस्ट लोग हैं उनका नाम लिखे हैं यहां पे। आप दो चार जूरिस्ट का जो डिफिनेशन है उसको प्रिपेयर करके जाएंगे एग्जाम में कि उन्होंने क्या कहा, और कोशिश कीजिएगा कि आप उनके ही शब्दों में वहां पे एग्जाम में लिखेंगे।
जो जूरिस्ट जिस तरीके से NIKAH को डिफाइन किया है, आप ये कोशिश कीजिएगा, ठीक है ना, कि आप उसके भाषा में ही, उसके लैंग्वेज में ही उसको आप लोग एग्जाम में एलोबरेट कीजिएगा। हम एक दो पढ़ देते हैं, आपके बुक में होगा, सिर्फ हम बता देते हैं आप लोगों को। ये जो इसका जो डिफिनेशन होगा आपके बुक में है। सबसे पहले देखिएगा आप लोग, बुक है ना सबके पास। हिदाया के अनुसार, according to Hidayah, marriage is a contract for the purpose of legalizing sexual intercourse and for procreation and legitimation of children. देखिएगा, सुनिएगा, बहुत अच्छा डेफिनेशन है ये। हम पढ़ देते हैं, आपके बुक में होगा, आप देख लीजिएगा, अंडरलाइन कर लीजिएगा और इसको एग्जाम में लिखिएगा आप लोग। क्या कह रहा है कि according to Hidayah marriage is a contract. यह क्या है? एक कॉन्ट्रैक्ट है, संविदा है। किस पर्पज से? तो कहता है इसका पर्पज जो है वो है लीगलाइज करना सेक्सुअल इंटरकोर्स को बिटवीन मेल एंड फीमेल। इसको लीगलाइज करने के लिए क्या किया जाता है? यह मैरिज क्या है? एक कॉन्ट्रैक्ट है। एक तो ये काम हो गया। दूसरा, and for procreation and legitimation of children, संतान की उत्पत्ति के लिए, और जो संतान, जिस संतान की उत्पत्ति होती है वह संतान वैध कहलाए, लीगल कहलाए, इलीगल चिल्ड्रन नहीं कहलाए। इलीगल होता है ना, पढ़े भी हैं हम लोग, ठीक ना, लेजिटिमेट और इलेजिटिमेट चाइल्ड पढ़े हुए हैं हम लोग। तो लेजिटिमेट करने के लिए क्या करते हैं हम लोग? लेजिटिमेशन ऑफ चिल्ड्रन, बच्चे को लेजिटिमेट करने के लिए, वैध बनाने के लिए मैरिज क्या है? एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्लियर? बताते चलिएगा आप लोग। हाँ, अब इसी के आगे देखिए लिखा हुआ है आपके बुक में भी, अंडरलाइन करते चलिए, बड़ा अच्छा डिफिनेशन है, सारी बात इसके डिफिनेशन में लिखा हुआ है। एक तो अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि मुस्लिम मैरिज के अंदर, muslim law के अंदर जो मैरिज है वो क्या है? एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। यहां तो लिख दिया, अब दूसरा इसके आगे और इसका डिफिनेशन देखिएगा। And the regulation of social life in the interest of the society by creating the rights and duties between the parties themselves, between each of them and the children born from the union.
वहां तो ये बात लिखी हुई थी, और ये लिखा है कि सोशल लाइफ को, हमारा जो सामाजिक संरचना है, हमारा जो सोशल स्ट्रक्चर है, सोशल स्ट्रक्चर को आगे बढ़ाने के लिए, जीवन को उत्पत्ति को आगे बढ़ाने के लिए, हमारा सोशल लाइफ बैलेंस रह पाए, इसके लिए क्या है, मैरिज जो है वह क्या है, किया जाता है। मैरिज है नेसेसरी है, ठीक है ना। और संतान की उत्पत्ति तो बता ही दी है, प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रेन है, और प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रेन होगा तभी आपका जो लाइफ है वो आगे एक्सटेंड करेगा। यही चीज बताने की कोशिश किया है अकॉर्डिंग टू हिदाया, ठीक है। हिदाया के डेफिनेशन में देखिएगा आप लोग, ये चीजें लिखी हुई है, और बहुत सारे लोगों का हम लिखे हुए हैं डेफिनेशन, आप लोग अपने बुक से निकाल कर इसको पढ़िएगा। हम एक दो और पढ़ देते हैं, विल्सन का पढ़ देते हैं, एक विल्सन है, इसका डेफिनेशन पढ़ देते हैं हम। Marriage is a contract for the purpose of legalizing sexual intercourse and the procreation of children. बोले ना कि हिदाया का जो डेफिनेशन है ना, यह बहुत विस्तृत डेफिनेशन है, सारा बात यह कह दिया गया इसमें। अब इसी का छोटा सा पार्ट में विल्सन महोदय लिखे हुए हैं, marriage is a contract for the purpose of legalizing sexual intercourse and for procreation of children. Sexual intercourse को लीगलाइज करने के लिए, वैध बनाने के लिए और संतान की उत्पत्ति के लिए जो मैरिज है वह क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। एक जस्टिस महमूद हुए हैं, मोहम्मद जस्टिस मोहम्मद हुए हैं, ठीक है ना, इनका डेफिनेशन बताते हैं आप लोग को। ये marriage among Mohammedan not a sacrament, यानी कोई संस्कार नहीं है, but purely a civil contract. Okay, इन्होंने जब एलोबरेट किया था, शायद ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के थे, जहां तक हमको रिमाइंड है ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस थे। इन्होंने इसको जो है, इनके द्वारा ही पहले इस तरह का सब जो कहा गया था, इंटरप्रिटेशन किया गया था कि मोहम्मडन लॉ के हिसाब से, ठीक है ना, जो मैरिज है वह किसी भी तरह का कोई सेक्रामेंट नहीं है, कोई संस्कार नहीं, कोई धार्मिक अनुष्ठान नहीं है, बल्कि यह प्योरली एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। यह क्या है, एक संविदा है। ओके, तो इसी तरीके यही डिफिनेशन आपको घुमा फिरा के आपको यही डिफिनेशन आपको मिलेगा। आप किसी का डिफिनेशन पढ़ लीजिए। एक और हम बेली महोदय हैं, उनका डेफिनेशन पढ़ देते हैं। It is a contract which has for its design और object the right of enjoyment and procreation of children. बोले ना कि इसी बात को, ये दो चीजें जो है, एक तो सबसे पहले सेक्सुअल इंटरकोर्स को लीगलाइज करने के लिए और दूसरा जो है प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रन के लिए, इसी बात को जो है अलग अलग तरीके से अलग अलग जूरिस्ट महोदय ने टाइम टू टाइम इसको इंटरप्रेट करके हमको बताया है। क्लियर?
बोलते चलिएगा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत, डिफिनेशन में कोई दिक्कत? सब लोग लिख लीजिएगा, डिफिनेशन लिख लीजिएगा इसको। हाँ, अब आइए इसका ऑब्जेक्ट क्या है। ऑब्जेक्ट हम बता ही दिए हैं, शादी का क्या उद्देश्य है, NIKAH का क्या उद्देश्य है। तो जब हम लोग पूरा डिफिनेशन पढ़ते हैं तो दो ही बातें निकल कर आता है। क्या निकल कर आता है? To provide legal validity to the sexual relationship between husband and wife, between male and female, ठीक है ना, कि लीगल वैलिडिटी मिल जाए शादी करने के बाद क्या हो, लीगल वैलिडिटी उसको मिल जाए। किस चीज को? तो सेक्सुअल रिलेशनशिप को। किसके बीच में? तो कहता है हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में। ठीक, वेरी गुड। एक ऑब्जेक्ट। दूसरा object, to legalise the children, ठीक ना, लेजिटिमेट बच्चे जो उत्पन्न हो, शादी के अगेंस्ट में जो बच्चे उत्पन्न हो वह लीगल कहलाए, वो लेजिटिमेट चिल्ड्रेन कहलाए। यही दो उद्देश्य है, ठीक है ना, NIKAH का, मैरिज का, ठीक है ना। और अगर इनको हम आगे कुछ हट कर देखें, आगे बढ़कर देखें, तो हम लोग क्या जो बात अभी किए, हमारा जो सोशल स्ट्रक्चर है वह बना रहे, जो सोशल स्ट्रक्चर है वह हमारा क्या हो, मेंटेन हो पाए। यही हमारा NIKAH का उद्देश्य है, NIKAH का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। क्लियर? यहां तक कोई दिक्कत? हाँ, एकदम सिंपल सिंपल चीजें हैं, कहीं कोई आप इसमें कोई जो है बहुत क्लिष्ट चीजों का इस्तेमाल नहीं करना है, एकदम बिल्कुल फ्लो में इसको एग्जाम में लिखना है आराम से। आपको क्वेश्चंस इसी तरीके से पूछा जाएगा, तीन चार तरीका बता दिए हैं, तीन चार क्वेश्चन जो पूछने का तरीका है, डीजीएस में किस तरह से पूछा है, बीजीएस में किस तरह से पूछा है, वो बता दिए हैं। आपको फ्लो में इस तरह इसको लिखते चले जाना है, सिंपल सिंपल तरीके से। सबसे पहले आप लिटरल मीनिंग लिख देंगे, इसके बाद जो डिफिनेशन है वो पूछा गया है तो लिख देंगे, ऑब्जेक्ट लिख देंगे। अब हम लोग नेचर की बात करते हैं, इसकी क्या प्रकृति है, नेचर, इसका जो नेचर है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आपको ये जो इस पर थोड़ा सा आप लोग इस पर इसको सही तरीके से प्रिपेयर कीजिएगा। अगर आप सिंपल सा लिखते हैं एग्जाम में, आप अगर एग्जाम में इसको बहुत आसान तरीके से लिखने की कोशिश करते हैं कि यह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, तो भी बात आपका अधूरा रह जाता है।
अगर आप इसको लिखते हैं कि एक रिलीजियस सैक्रामेंट है ये, तो भी आपका यह एक बात अधूरा रह जाता है। और अगर आप इसको लिखते हैं एक सोशल ऑब्लिगेशन है, तब भी बात अधूरा रह जाता है। तो आपको तीनों पॉइंट को लिखना है इसमें। जैसे अभी एक एग्जाम में पूछा गया, जैसे कि अभी अब जस्ट डीजीएस के एग्जाम में बताए थे, वहां पे साफ साफ लिखा कि according to Mohammedan law it's not a civil contract, ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है बल्कि ये एक सैक्रामेंट भी है। तो क्वेश्चन आपका किस तरीके से भी पूछ रहा है, नहीं तो जनरल यूनिवर्सिटी में और बिहार के लेवल पे आपको ये अक्सर पूछता है कि जो मुस्लिम मैरिज है वो एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, कोई सैक्रामेंट नहीं है। इसको कह रहा है कमेंट करने के लिए। तो अगर सिंपल सा ये क्वेश्चन अगर पूछ रहा है आपको एग्जाम में कि जो मुस्लिम मैरिज है वह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, तब तो आप कॉन्ट्रैक्ट का जो इसेंशियल है उसके साथ मैरिज को मैच कर देंगे। मुस्लिम मैरिज जो है, कॉन्ट्रैक्ट का क्या क्या इसेंशियल है और मुस्लिम मैरिज में क्या क्या इसेंशियल है, इन दोनों को अगर आप लिख देते हैं तो आपका काम हो जाता है। यानी कि यह चीजें हम बता दिए कि यह जो क्या है, मुस्लिम मैरिज क्या है, एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। लेकिन अगर यह पूछ दिया कि इसकी नेचर क्या है, प्रकृति क्या है NIKAH का, मुस्लिम मैरिज का, तब आप सिर्फ एक बात नहीं लिख सकते हैं कि ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, ये लिखकर काम नहीं चलेगा तब आपको, क्योंकि नेचर या तीनों नेचर का है। अभी आपको हम बताएंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि इसकी प्रकृति किस तरीके से है। समझ रहे हैं निशा, क्वेश्चन पूछने का तरीका और कैसे लिखना है इसको? हाँ, अगर एग्जाम में यह पूछ देगा केवल कि यह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, कोई सैक्रामेंट नहीं है, तो आप केवल सिविल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात करेंगे। तब पूछ देगा कि एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है बल्कि एक सैक्रामेंट भी है, तो आप सिविल कॉन्ट्रैक्ट के साथ साथ सैक्रामेंट पे भी बात करेंगे। लेकिन अगर यह पूछ दिया कि इसकी प्रकृति क्या है, डिस्कस इट्स नेचर, एग्जाम में अगर यह पूछ दिया कि NIKAH की क्या नेचर है, मुस्लिम मैरिज में जो NIKAH है, जो मैरिज है muslim law में, उसका क्या प्रकृति है, तो फिर आप जो है बात करेंगे जो भी हम बता रहे हैं उस तरीके से बात करेंगे आप। ओके, इसका नेचर और कंसेप्ट में जब पूछा जाएगा तो आप उसको उसी तरीके से लिखेंगे। हम आपको अलग अलग पॉइंट पर थोड़ा डिस्कस करते हैं, आप लोग इसको राइट डाउन कर भी लीजिएगा और इसको आप लोग लिख भी लीजिएगा। सबसे पहला हम इसके लीगल एस्पेक्ट पे बात करते हैं, इसके कानूनी पहलू पर बात करते हैं, लीगल एस्पेक्ट पर।
लीगली अगर हम बात करते हैं अगर हम लोग, तो Muslim marriage is considered a civil contract. ध्यान समझिएगा मेरी बात को, जो मुस्लिम मैरिज है वह क्या है, एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। अगर हम लोग लीगल एस्पेक्ट पे बात करते हैं, कानूनी प्रक्रिया पर बात करेंगे अगर हम लोग इसको, तो यह एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। ओके, अब कैसे सिविल कॉन्ट्रैक्ट की तरफ बात करते हैं, तो हम दोनों जगह बोलते चलते हैं और आप लोग समझते चलिएगा इसको, ठीक है ना। हम लोग कॉन्ट्रैक्ट में पढ़े हैं कि कॉन्ट्रैक्ट करने वाला जो पार्टी हो, अच्छा कॉन्ट्रैक्ट में क्या पढ़ते हैं, कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ते हैं कि दो पार्टी होना चाहिए, पढ़ते हैं ना कि किसी भी चीज में कोई, जब कोई हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसमें दो पार्टी होता है। जो प्रपोजल देता है, एक पार्टी क्या होता है प्रपोजल देता है, और दूसरा पार्टी क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। दो पार्टी होता है कॉन्ट्रैक्ट में, एक प्रपोजर होता है और एक एक्सेप्टर होता है। मुस्लिम मैरिज की जो प्रकृति, हाँ लीगल एस्पेक्ट में भी जब हम लोग मुस्लिम मैरिज की बात करते हैं तो यहां भी दो पार्टी होते हैं, एक प्रपोजल देता है, दूसरा एक्सेप्ट करता है। आप लोग सुने होंगे, नहीं सुने होंगे तो कुछ लोग जो उस कम्युनिटी से बिलोंग करते होंगे तो वो देखे होंगे अपने घर में, ठीक है ना, जिसको वहां उसके उनके शादी में जाने का मौका मिला होगा वह भी देखे होंगे, नहीं तो आप टीवी वगैरह समय देखे होंगे। वहां कहता है वो जो है मौलवी साहब हैं, वो बोलते हैं कि निकाह कबूल है, कबूल है, नहीं क्या इनके साथ आपका निकाह कबूल है, तो उधर से एक्सेप्ट किया जाता है कि हाँ कबूल है, कबूल है। सुने हैं कि नहीं आप लोग? हाँ हाँ, तो प्रपोजल और एक्सेप्टेंस मुस्लिम मैरिज में भी है। अच्छा, पार्टी कॉम्पिटेंट होना चाहिए, यह भी पढ़े हैं। कॉन्ट्रैक्ट अगर आपको सेक्शन 10 याद होगा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, तो पार्टी क्या है, पार्टी should be competent. तो वहां पढ़े थे कि मेजर होना चाहिए, वहां पढ़े थे कि वो अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए, not debarred by any law, ये सब पढ़े हैं वहां भी। यहां भी पार्टी, अब मैरिज के लिए क्या कॉम्पिटेंसी हम लोग बाद में बात करेंगे, अभी उतना हम डीप में नहीं जाना चाहते हैं क्योंकि मैरिज अभी लंबा चलेगा, हम लोग एक दो क्लास लेंगे मैरिज पे हम लोग, ठीक है। तो यहां भी मुस्लिम मैरिज के लिए भी जो पार्टी है वो कॉम्पिटेंट होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट के लिए भी पार्टी कॉम्पिटेंट होना चाहिए और मुस्लिम मैरिज के लिए भी पार्टी कॉम्पिटेंट होना चाहिए। तो एक पहला पॉइंट जहां हमको पता, दो पॉइंट हम बात कर लिए जहां पता चला हमको क्या कि जो मुस्लिम मैरिज है वो कॉन्ट्रैक्ट है। दूसरा, ठीक है ना, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस, ये हम पहले बात कर चुके थे। फर्स्ट नंबर क्या था मेरा, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस। सबसे पहला पॉइंट, रुकिए हम सीक्वेंस में बता देते हैं, समझ लीजिएगा। सबसे पहला बिटवीन टू पार्टी, ठीक है, बिटवीन टू पार्टी, दो पार्टियों के मध्य में होता है कॉन्ट्रैक्ट। और मैरिज भी दो पार्टी होते हैं, यहां भी दो पार्टी होते हैं। दूसरा ऑफर एंड एक्सेप्टेंस, कॉन्ट्रैक्ट में भी एक पार्टी ऑफर देता है, दूसरा पार्टी एक्सेप्टेंस देता है। मुस्लिम मैरिज में भी एक पार्टी ऑफर देता है, दूसरा पार्टी एक्सेप्टेंस देता है, ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर कंपिटेंट पार्टी क्या होने चाहिए? कंपिटेंट होने चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट में भी पार्टी कंपिटेंट होना चाहिए और मुस्लिम मैरिज का जो पार्टी है वह भी कंपिटेंट होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, वहां हम लोग क्या पढ़े थे? फ्री कंसेंट पढ़े थे कॉन्ट्रैक्ट में, फ्री कंसेंट है ना। तो वहां भी आपकी स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए, आप दबाव में, ठीक है ना। फ्री कंसेंट को हम लोग डिफाइन कर चुके हैं सेक्शन 14 में कॉन्ट्रैक्ट में। वहां भी फ्री कंसेंट के लिए क्या क्या चीज चाहिए, सेम चीजें यहां भी। आप किसी के दबाव में किसी की शादी नहीं करवा सकते हैं, पार्टी जो है उसकी स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए, शादी के लिए उसकी रजामंदी होनी चाहिए, ओके। या फिर उसके गार्जियन की सहमति, जहां पे उस तरह का बात है तो गार्जियन की सहमति ये चाहिए हमको, तो फ्री कंसेंट। उसके बाद सिविल कॉन्ट्रैक्ट में क्या है, कंसिडरेशन पढ़े हैं आप लोग, हाँ या ना? कंसिडरेशन पढ़ते हैं वहां हम लोग। कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है? समथिंग इन रिटर्न, बदले में दिया जाता है, कुछ लेन देन होता है। यहां भी हम लोग कंसिडरेशन के रूप में क्या पढ़ते हैं? मेहर को पढ़ते हैं। आवाज म्यूट कर लीजिएगा सुप्रिया। यहां भी कंसिडरेशन के रूप में हम लोग क्या पढ़ते हैं? मेहर को। मेहर पर जानते हैं मेहर का क्या होता है मतलब? मेहर को क्या बोलते हैं? और नहीं, उसको और क्या बोलते हैं मेहर को? डोवर बोलते हैं अंग्रेजी में। हाँ, इंग्लिश में डोवर बोलते हैं, उर्दू में मेहर बोलते हैं और इंग्लिश में डोवर बोलते हैं, DOWER, देख लीजिएगा बुक में। तो यहां कंसिडरेशन के रूप में हम लोग क्या लेते हैं? मेहर लेते हैं। एक इस पॉइंट पर समानता मिलेगी आपको कॉन्ट्रैक्ट में और मुस्लिम मैरिज में। एक और चीज है, वहां भी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होता है। अगर पार्टी के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हो तो बहुत सारा ऐसा ग्राउंड है जिस ग्राउंड पे पार्टी जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ देता है।
यहां भी डिवोर्स का प्रोविजन है, मुस्लिम मैरिज में भी जो है डिवोर्स का प्रोविजन है। तो यानी कि जस्ट लाइक वो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की तरह होता है। तो जब हम लोग इस लीगल पॉइंट पे देखने लग जाते हैं तो हम लोग को क्या समझ में आता है? हम लोग को यह समझ में आता है कि जो मुस्लिम मैरिज है, अगर हम लोग लीगल एस्पेक्ट पे बात करते हैं तो हम लोग को यह समझ में आता है कि मुस्लिम मैरिज क्या है, एक तरह का सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। ओके, ये कंपोजिशन ऑफ जो मुस्लिम मैरिज है is similar to that of civil contract. Okay, हम लोग जितने पॉइंट को ऊपर डिस्कस किए उससे एक ये क्रक्स निकल कर आता है कि मुस्लिम मैरिज जो क्या है वो एक कॉन्ट्रैक्ट के नेचर का है, कॉन्ट्रैक्ट की प्रकृति की है। ठीक है, एक तो इस पॉइंट को आप लोग डिस्कस करेंगे, कोई दिक्कत इसमें हो जाएगा आराम से। ठीक, अब आइए लीगल एस्पेक्ट में देख लिए हम लोग। दूसरा हमारा है, ठीक है ना, सोशल एस्पेक्ट पे बात करते हैं हम लोग। सोशल एस्पेक्ट पे अगर हम लोग कानूनी प्रक्रिया के हिसाब से बात करते तो वो देख लिए। अब हम लोग सामाजिक प्रक्रिया में सोशल एस्पेक्ट में क्या इसका फॉर्मेट है, क्या इसका नेचर है, वो हम लोग देखते हैं। अच्छा, हम लोग कंसिडरेशन पढ़े थे कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है ना, उसमें क्या पढ़े थे हम लोग? कंसिडरेशन क्यों दिया जाता था, कंसिडरेशन क्यों दिया जाता था, कंसिडरेशन क्यों कहा गया कंसिडरेशन होना चाहिए? अगर आप लोग कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से पढ़े हैं तो हमको बताइए ऐसा क्यों कहा गया है कि कंसिडरेशन होना चाहिए? कंसिडरेशन होने से क्या हो जाता है? लव एंड अफेक्शन के कारण कंसिडरेशन होना चाहिए। वाह, एकदम गलत जवाब। लव एंड अफेक्शन में तो कंसिडरेशन नहीं है, वो तो एक्सेप्शन में, अपवाद में आता है, कॉन्ट्रैक्ट के अपवाद में है। नहीं, वो तो मतलब हुआ, कंसिडरेशन का मतलब हुआ कि समथिंग इन रिटर्न। हम लोग कंसिडरेशन की क्यों बात करते हैं? ऐसा कंसिडरेशन ऐसा देने से ऐसा क्या हो जाता है जिसको हम लोग कहते हैं कि वो कंसिडरेशन नहीं होगा तो सोशल हो जाए।
आप लोग सभी लोग समझ रहे हैं और सभी लोग सही बोल भी रहे हैं, लेकिन एक्चुअली जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल किया जाता है वो आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं। बोल रहे हैं सभी लोग सही। अब हम एक एग्जाम्पल देते हैं और आप लोग बताइएगा ये ऐसा क्या इफेक्ट लाता है कंसिडरेशन। मान लीजिए कि मेरे पास एक कार है, ओके, हम एक दिन ऐसे ही बहुत खुश हुए और हम बोले अपने किसी स्टूडेंट को, किसी मित्र को बोले कि भाई मेरा कार तुम ले जाओ फ्री में, तुमको दे दीजिए, और वो कार लेकर चला जाता है, अपने दरवाजे पर लगाता है, 2 दिन कार चलता है, उसके बाद क्या होता है, कार एकदम खराब, पता चला कि इसका इंजन जो है सड़ गया है, कार अब हिल भी नहीं रहा है। ठीक है, सिचुएशन समझ में आ गया आपको, पहला सिचुएशन। ठीक, तो वो क्या करेगा, दूसरे दिन आके हमको गाली देगा, मेरे घर में मारपीट करेगा, पुलिस में जाकर कंप्लेन करेगा, कोर्ट में केस करेगा, क्या करेगा हम पे वो, बताइए तो जरा। फ्री में दिया गया है, मुफ्त के बैल का दांत नहीं देखा जाता है, यही ना मुहावरा है। अब दूसरी सिचुएशन कि एक दिन आप मेरे पास आए और बोले कि सर आप अपना ये कार हमको बेच दीजिए। आप पूछे कि सर कार कितने साल का हो गया है आपका, हम बोले कार मेरी 1 साल पुरानी है, ठीक है ना, तो कितने में बेचिएगा, तो हम बोले कि 10,000 में बेचेंगे या 10 लाख में बेचेंगे, चलो जो भी है 5 लाख में बेचेंगे, जो भी बात है। आप 5 लाख रुपया दिए हमको, हम आपको कार दे दिए, ठीक है ना। जो टर्म कंडीशन था हमारा, जो हम बात बोले थे, आप जब कार को लेकर चले गए तो वह टर्म कंडीशन लगा, आपको लगा कि सर झूठ बोले हमसे, कार 10 साल पुरानी हो गई सर की, या 5 साल पुरानी हो गई है, सर हमको ठग लिए, सर हमसे झूठ बोल दिए। और अगर आपका कार खराब हो जाता है, पता चला इसका इंजन सड़ गया है, अब आप क्या करोगे, केस करोगे हम पे, कोर्ट जाएंगे, पहले तो आके पैसा, पहले तो आके पैसा मांगिएगा, सर पैसा दे दीजिए मेरा, अपना कार लीजिए पैसा दे दीजिए, हम नहीं देंगे तो आप कोर्ट चले जाइएगा, ओके। तो यही कंसिडरेशन की यही वैल्यू है, यह लायबिलिटी इंपोज करता है, दोनों पार्टी के ऊपर यह जिम्मेदारी तय करता है। क्या आनंद है ना सही बात? नहीं तो पहले सिचुएशन में क्या था, कोई लायबिलिटी नहीं थी मेरी, हम आपको कार फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिए, मेरी कोई लायबिलिटी नहीं। लेकिन जब कंसिडरेशन हो गया, हम आपको कार दिए और बदले में आप हमको पैसा दिए, तो दोनों के ऊपर लायबिलिटी इंपोज हो गया, दोनों एक दूसरे के प्रति क्या हो गए, रिस्पॉन्सिबल हो गए। नहीं, तो सबसे पहला एस्पेक्ट जो है लीगलाइज कर, मतलब कि शादी को हम लोग जो लीगलाइज कर दिए, NIKAH की बात कर रहे हैं, सोशल एस्पेक्ट का सबसे पहला चीज यही है कि हम लोग जो यहां कंसिडरेशन की बात करते हैं तो एक क्या होता है, कंसिडरेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि खरीद फरोख्त वाली बात, मुस्लिम मैरिज में इसका बहुत अलग इंपैक्ट है, वो हम लोग आगे इस पर चर्चा करेंगे। सिंपल सा ये चीजें होती है कि ये लायबिलिटी इंपोज करता है, समझे। हम जो मेहर की राशि देते हैं, प्रॉम्प्ट मेहर देते हैं हम लोग, ठीक है ना, प्रॉपर जो डोवर हम लोग यूज करते हैं हम लोग, ठीक है ना, स्पेसिफाइड डोवर यूज करते हैं हम लोग, जो भी डोवर है यह क्या करता है, यह वुमेन के रिस्पेक्ट को क्या करता है, दर्शाता है यह। तो एक लायबिलिटीज इंपोज होता है। तो सोशल एस्पेक्ट में सबसे पहला जो हम लोग कंसिडरेशन की बात करते हैं वो इसीलिए करते हैं। ओके, बिना कंसिडरेशन के there is no liability, ठीक है। अगर आप कंसिडरेशन नहीं दे रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से कोई जो है लायबिलिटी इंपोज नहीं होता है। But in a Muslim marriage even if the amount of dower has not specified, वो पढ़ेंगे डोवर कितने तरीके का होता है, पढ़ेंगे हम लोग। Not specified, the law requires the something proper dower जिसको हम लोग बात करते हैं, यह क्या करता है, कहता है must be paid by the husband to the wife. Husband के द्वारा वाइफ को दिया जाता है, किस लिए, as a mark of respect towards her, उसके सम्मान के लिए हम लोग जो है उसको देते हैं डोवर। तो एक वो चीजें जो है क्रिएट करता है। तो सोशल एस्पेक्ट में, सामाजिक स्थिति में क्या होता है, महिलाओं के इज्जत के लिए, सम्मान के लिए, फीमेल के सम्मान के लिए इसका वैल्यू है। ऊपर में कंसिडरेशन का अलग मतलब समझे, यहां पे कंसिडरेशन का अलग मतलब समझे कि सोशल एस्पेक्ट में हम लोग क्या बात कर रहे हैं, महिलाओं के सम्मान की बात कर रहे हैं हम लोग। क्लियर? ठीक है, एक तो ये हुआ। दूसरा समझिएगा पोलोगेमी। पोलोगेमी समझते हैं आप लोग? पोलोगेमी, हाँ, मोर देन वन वाइफ। तो जो भी कस्टम है, जो भी लॉ है, ये क्या करता है, बांधता है। सोशल एस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, समझिएगा इस चीज को, लीगलाइज बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, सोशल एस्पेक्ट में बात कर रहे हैं कि आप इतनी ही शादी करेंगे। अगर कस्टम्स के हिसाब से अकॉर्डिंग टू मोहम्मडन लॉ अगर 4 शादी वैलिड है तो आप 5वीं शादी नहीं करेंगे। There is limited polygamy है, इसको हम लोग लिमिटेड पॉलीगेमी बोलते हैं। पॉलीगेमी तो हुआ एक से ज्यादा पत्नी पॉलीगेमी, बट लिमिटेड पॉलीगेमी There is limited polygamy under Muslim law. Okay, and a person is not allowed to marry with more than 4 wives. आप एक समय में, एट ए टाइम, एक समय में आप 4 से ज्यादा पत्नी नहीं रख सकते हैं। तो लिमिटेड पॉलीगैमी की बात करता है, that is social aspect. Okay, और अगर कॉन्ट्रैक्ट के परिप्रेक्ष्य से देखते हैं तो ध्यान समझिएगा कहां कहां फर्क आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट में। कंसिडरेशन बता दिए, कंसिडरेशन में कहां फर्क आया। उसके बाद आप एक साथ 500 लोगों से कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? वहां पे कोई लिमिटेशन है? एक आदमी कितना कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है बताइए जरा? कितना भी कर सकता है, अनलिमिटेड। एक आदमी दूसरे आदमी के साथ ही बहुत कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, एक आदमी 500 आदमी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। लेकिन अब यहां एक फर्क यह भी है कि मुस्लिम मैरिज की जो बात करते हैं वह लिमिटेड पॉलीगैमी की बात करते हैं कि आप एक साथ 4 ही वाइफ रख सकते हैं। तो एक कॉन्ट्रैक्ट से एक ये फर्क आ गया आपको। दूसरा फर्क कि सोशल एस्पेक्ट में जो लिमिटेड पॉलीगैमी है वह इसको बताता है कि आप एक साथ इतनी ही वाइफ रखते हैं, इससे ज्यादा वाइफ आप नहीं रख सकते हैं। दो हो गया। तीसरा, थर्ड नंबर जो हम लोग हिंदू लॉ में पढ़े हैं, या कुछ रिलेशन ऐसा है जहां पे मैरिज को प्रोहिबिटेड किया है, जैसे अकॉर्डिंग टू हम लोग हिंदू लॉ बात करते हैं सपिंडा रिलेशन में, उसके बाद प्रोहिबिटेड रिलेशन में बात किए हैं आप लोग ना, वहां तो समझ है आप लोगों को सपिंडा रिलेशन क्या होता है, प्रोहिबिटेड रिलेशन क्या होता है। अब यहां भी वो चीजें हैं, there is prohibition in the marriage between certain close relatives. कुछ ऐसा क्लोज रिलेटिव्स है जिसमें आप शादी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहां भी जो हम लोग आगे पढ़ेंगे कहां कहां प्रोहिबिटेड रिलेशन इसमें भी है कि इसके साथ आप शादी नहीं कर सकते हैं। तो अब कॉन्ट्रैक्ट में कहां फर्क आया, तो कॉन्ट्रैक्ट में यहां भी फर्क आया कि पार्टी अगर कॉम्पिटेंट है तो आप किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, वहां पे ये चीजें रिलेवेंट नहीं है। लेकिन जब हम लोग मैरिज की बात करते हैं तो मैरिज में प्रोहिबिटेड किया गया है कि आप इनके साथ शादी नहीं कर सकते हैं, इनके साथ शादी नहीं कर सकते हैं। कुछ ऐसे क्लोज रिलेटिव्स हैं जिनके साथ शादी को प्रोहिबिटेड किया गया है। तो एक कॉन्ट्रैक्ट से यहां भी इसमें फर्क आ रहा है। क्लियर?
ठीक है। और बहुत सारा ऐसा चीज देखिएगा जहां पे आपको मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट से बिल्कुल अलग चीज नजर आएगा। जब इसको आप पढ़िएगा तरीके से तो लगेगा कि नहीं, बहुत मोर एवर, ठीक है ना, there are certain circumstances in which the Muslim law disproves the contract of marriage. जब आप उसको muslim law को पढ़ेंगे तो लगेगा कि नहीं, ये कॉन्ट्रैक्ट से बिल्कुल परे चीज है, कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा कहीं कोई बात नहीं है, रेलेवेंसी इस तरह का कोई नहीं है। तो आप उस एस्पेक्ट से भी देखेंगे तो लगेगा कि नहीं, ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। जैसे शिया मुस्लिम जो है, a Shia Muslim is not allowed to marry during a religious journey. अगर आप हज पे जा रहे हैं और अगर आप शिया मुस्लिम हैं तो उस वक्त आप NIKAH नहीं कर सकते हैं, शादी नहीं कर सकते हैं। हज के समय जाते समय, हज पर जाते समय किसी को शादी करने का अधिकार नहीं है, शादी करने के लिए परमिशन नहीं है शिया लॉ में। तो अब देखिएगा तो इस तरीके से लगेगा भाई कॉन्ट्रैक्ट में ये बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट में ये चीज है ही नहीं कि आप इस तरह से यहां जाते हुए आप नहीं कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट, वहां जाते हुए कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। तो ये सब कोई वहां पे फैक्टर नहीं है, रेलेवेंसी आपको नहीं मिलेगा। तो बहुत ऐसा जगह आपको देखने को मिलेगा muslim law में जो लगेगा कि बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट से बिल्कुल अलग चीज है। ठीक है, क्लियर। अब नेक्स्ट आ जाइए, इस दो एस्पेक्ट देख लिए हम लोग, लीगल एस्पेक्ट देख लिए, सोशल एस्पेक्ट देख लिए। अब हम लोग रिलीजियस एस्पेक्ट पर बात करते हैं। रिलीजियस एस्पेक्ट, ठीक है ना, रिलीजियस एस्पेक्ट। अगर कोई कुरान पढ़े होंगे तो कुरान में ये डायरेक्शन दिया गया है, ठीक है ना, कुरान में कहीं है डायरेक्शन इस तरह का? पढ़े हैं निशा कुरान? सारा नहीं पढ़े हैं, बताइए। हाँ, अरबी में पढ़े हैं तो वो डायरेक्शन तो पढ़े होंगे ना। ये तो बिल्कुल वही बात है कि गीता नहीं पढ़े हैं हम लोग, हिंदू होकर भी गीता नहीं पढ़े हैं, ठीक है ना। हम लोग भी अपने धार्मिक ग्रंथ को नहीं पढ़ते हैं, धार्मिक ग्रंथ पढ़नी चाहिए। लॉ पढ़ने से कम से कम पहले जरूर धार्मिक कुछ ग्रंथों को पढ़ना चाहिए और सभी को पढ़ना चाहिए। आपको गीता भी पढ़नी चाहिए, कुरान भी पढ़नी चाहिए, बाइबल भी पढ़नी चाहिए। हाँ, नहीं पढ़े तो होंगे, थोड़ा थोड़ा करके पढ़े होंगे, लेकिन इसको पढ़िएगा, ठीक है ना। सभी लोग अब सिर्फ मतलब कुरान ही नहीं, हम गीता पढ़ने भी बोल रहे हैं, बाइबल पढ़ने भी बोल रहे हैं, जरूर पढ़िएगा। जब कभी मौका लगे तो आप कंपैरिजन करने के लिए जरूर पढ़िए कि आखिर लिखा क्या गया है इसमें।
ठीक है ना। अब कुरान में डायरेक्शंस है क्या, ठीक है ना, every Muslim to marry a suitable women of his liking, कि सभी मुस्लिम को अपने पसंद की लड़की से शादी करनी चाहिए। ये कुरान में डायरेक्शन दिया गया है, ठीक है। कहता है कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप पाप कर रहे हैं। कहता है कि a person who remain bachelor without reasonable excuse, बिना ठोस कारण के अगर आप बैचलर रह रहे हैं, शादी नहीं कर रहे हैं, तो कह रहा है कि आप गॉड को डिसओबे कर रहे हैं, अल्लाह को डिसओबे कर रहे हैं, कुरान में लिखी गई बातों को डिसओबे कर रहे हैं। एकदम साफ क्लियरली लिखा हुआ है कि आपको एज ए मुस्लिम आपको अपने पसंद की लड़की से शादी करनी है, ठीक है ना। तो ये इसका रिलीजियस एस्पेक्ट है। कुरान में जो पढ़ते हैं that is हमारा रिलीजियस एस्पेक्ट है ना, ये कुरान का डायरेक्शन है, अल्लाह ताला का आदेश है ये कि आपको शादी करनी है। अब कॉन्ट्रैक्ट की बात भूल जाइए कि सिविल कॉन्ट्रैक्ट है वो हम लोग बैठ के डिस्कस कर रहे हैं, सिविल कॉन्ट्रैक्ट है कि दिस है कि दैट है, जो भी है, बट रिलीजियस एस्पेक्ट में ये कुरान में डायरेक्शंस है कि आपको शादी करनी है, एक सोशल फॉर्मेट के लिए, एक प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रेन के लिए, एक रिलीजियस पर्पज के लिए क्या करना है, आपको शादी करनी है। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप अल्लाह के बात को डिसओबे कर रहे हैं, अल्लाह को क्या कर रहे हैं आप, डिसओबे कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए यह केवल सोशल ड्यूटी नहीं है, बल्कि हर एक मुस्लिम का क्या है, यह एक रिलीजियस ड्यूटी है शादी करना। ओके, क्लियर। तो ये तीनों एस्पेक्ट पे हम लोग चर्चा करते हैं, जब भी एग्जाम में लिखते हैं हम लोग तो तीनों एस्पेक्ट पे बात करेंगे हम लोग। बताइएगा कोई दिक्कत इसमें, बोलते चलिएगा। हाँ, 2 मिनट, 2 मिनट, 2 मिनट, ठीक है ना। अब ये ओवरऑल जब हम लोग इसको करेंगे तो हम लोग को क्या क्या ऑब्जेक्ट जो हम लोग पढ़े अभी NIKAH पढ़े, इसका क्या क्या ऑब्जेक्ट निकल कर आया, क्या उद्देश्य है शादी का, NIKAH का क्या ऑब्जेक्ट है, क्यों शादी करना चाहिए। तो दो तीन बातें जो हैं वो हमको निकल कर आया इसका ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट में सबसे पहला क्या है, हम लोग लीगलाइजिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है ना, वैवाहिक संबंध का जो है हम लोग लीगलाइज करने के लिए शादी करना है। प्रोक्रिएशन ऑफ लेजिटिमेट चिल्ड्रेन, वैध संतान की उत्पत्ति के लिए शादी करना है, ठीक है ना। डोमेस्टिक एंड सोशल लाइफ को लीड करने के लिए, ओवरराइडिंग करने के लिए, ordering of a domestic and social life, घरेलू जीवन यापन और सामाजिक जीवन यापन करने के लिए क्या करना है आपको, शादी करना है। अपब्रिंगिंग ऑफ चिल्ड्रेन, संतान उत्पत्ति तो कर लिए, उसको क्या करना है, उसको सही परवरिश देना है, उसका सही तरीके से लालन पालन करना है, इसीलिए शादी करना जरूरी है। ओके, उसके बाद फैमिली को डिसिप्लिन करने के लिए, keeping discipline of the family. आप एक समाज बना रहे हैं, आज आप एक फैमिली बना रहे हैं, और अगर आप शादी कर कर कहीं स्थिर नहीं हो रहे हैं, कहीं टिक नहीं रहे हैं, तो फिर फैमिली आपका डिसिप्लिन में नहीं रहेगा। तो इस चीज को मेंटेन करने के लिए क्या करना है आपको, शादी करना है, NIKAH करना है। तो यही हमारा ऑब्जेक्ट है, यही 4-5 ऑब्जेक्ट निकलकर हमारा इसमें आता है। ओके, यानी कि आप अगर हिदाया का जो डिफिनेशन है वहां साफ साफ लिखा हुआ है, हिदाया का डिफिनेशन में सारा चीज बता दिए हैं। कोहेबिट सबसे पहला, सोसाइटी दूसरा, ठीक है ना, और equal rights, husband and wife को इक्वल अधिकार मिले, संतान की उत्पत्ति हो, ठीक है ना, उसको क्या करे, एक समाज में उसकी एक वैल्यू दी जाए उसको, इसीलिए NIKAH क्या है हमारा एक जरूरी प्रक्रिया है हमारा, ठीक है। बाकी आगे हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे।